दोस्तों, एक बहुत ही बेहतरीन खबर सामने आ रही है इंडिया के कॉरपोरेट सेक्टर में से। TCS यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज 17 अगस्त 2021 को इंडिया की दूसरी वो कंपनी बनी जिसने कि अपनी मार्केट वैल्यू को क्रॉस किया 13 लाख करोड़ के बड़े आंकड़े को। इसके पहले भारत में Reliance के नाम से कंपनी है जिसका वैल्यू है 13.7 लाख करोड़ और अब TCS की कंपनी की वैल्यू हो चुकी है 13.14 लाख करोड़। और जिस दिन ये वाली वैल्यू इसने टच करी थी, TCS के शेयर्स भी काफ़ी ज़्यादा जो है रिकॉर्ड हाई को टच कर चुके थे। बताना चाहूंगा दोस्तों, TCS एक मल्टीनेशनल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कि आईटी सर्विसेज देने वाली कंपनी है जिसका मुख्यालय वैसे तो मुंबई में है, लेकिन इसका जो सबसे बड़ा कैंपस है वो चेन्नई में लोकेटेड है। और 2018 के अनुसार ये फॉर्च्यून इंडिया 500 की लिस्ट में रैंक 11 पे आती है। इतना ही नहीं, ये दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी मानी जाती है with respect to market capitalisation.